हेलो नमस्कार दोस्तों, innovationstudy में आपका स्वागत है। तो आज हम करेंगे पशुपालन विज्ञान के animal husbandary के most important one liner question, जो प्रत्येक परीक्षा जैसे JET, ICAR, BHU चाहे कोई भी परीक्षा हो उसमें महत्वपूर्ण रहेंगे ये। और इनसे अगर आप ये क्वेश्चन आप कर लेते हो तो 60 से 70% आपका कवरेज हो जाएगा। चलिएगा स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पास में लगे बेल आइकन को भी दबा लो ताकि आने वाली प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करना। चलिएगा स्टार्ट करते हैं। पहला अपना क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान स्थित है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो वो करनाल हरियाणा में स्थित है। सेकंड क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की बोर्ड कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड कहाँ स्थित है? तो वो आनंद नगर गुजरात में स्थित है। इन दोनों क्वेश्चनों में आपको क्या रहेगी, कंफ्यूजन रहेगी, लेकिन आप कंफ्यूज नहीं होना। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल हरियाणा में और राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड आनंद गुजरात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गी पालन प्रशिक्षण संस्थान स्थित है। मुर्गी पालन प्रशिक्षण संस्थान है वो कहाँ पर स्थित है? वो बेंगलुरु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पोषण संस्थान स्थित है। राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ पे स्थित है? तो वो हैदराबाद में स्थित है। चलिएगा नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, राजस्थान में राजस्थान में बकरी विकास केंद्र स्थित है। राजस्थान में बकरी विकास केंद्र कहां पर स्थित है? तो वो रामसर अजमेर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय भेड़ प्रजनन फार्म स्थित है। केंद्रीय भेड़ प्रजनन फार्म कहां पर स्थित है? तो वो हिसार हरियाणा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड कहां पर स्थित है? केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड है वो जोधपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? तो राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान केंद्र है वो भी हिसार हरियाणा में स्थित है। क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करते रहना ताकि वो भी जुड़ सके और इन क्लासों का लाभ ले सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पशु भारतीय पशु चिकित्सालय अनुसंधान संस्थान कहां पर स्थित है? भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान इज्जत नगर उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुपालन से संबंधित गोपाल कार्यक्रम मोस्ट इंपोर्टेंट है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि पशुपालन से संबंधित गोपाल कार्यक्रम कब शुरू हुआ था? तो पशुपालन से संबंधित गोपाल कार्यक्रम था वो 1990 से 1991 में शुरू हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलिट्री डेयरी फार्म की स्थापना कब हुई? मिलिट्री के लिए अलग से डेयरी फार्म की स्थापना की गई तो वो मिलिट्री डेयरी फार्म कहलाया। मिलिट्री डेयरी फार्म की स्थापना कब हुई थी? तो मिलिट्री डेयरी फार्म की स्थापना 1909 के अंदर हुई थी। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑपरेशन फ्लड योजना। ऑपरेशन फ्लड योजना किससे संबंधित है? तो ऑपरेशन फ्लड योजना है वो दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। ऑपरेशन फ्लड योजना किससे संबंधित है? दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय समन्वित भैंस अनुसंधान परियोजना किसके द्वारा शुरू की गई? इस योजना का मतलब था कि भैंस अनुसंधान परियोजना के अंतर्गत भैंस के उत्पादन को बढ़ाना था। भैंस से जो भी हमें आय प्राप्त हो रही थी, भैंस की गुणवत्ता में बढ़ोतरी करनी थी, तो ये ICAR के द्वारा स्टार्ट की गई। ठीक है, ICAR के द्वारा शुरू की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुधन बीमा स्कीम कब शुरू की गई? पशुधन बीमा स्कीम कब शुरू की, की गई? तो पशुधन बीमा स्कीम है वो फरवरी 2006 में शुरू की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे भैंस है भी, ठीक है, यहाँ पे क्या है, भैंस है। भैंस की मान्यता प्राप्त कुल नस्लें कितनी हैं? भैंस की मान्यता प्राप्त कुल नस्लें कितनी हैं? तो भैंस की मान्यता प्राप्त कुल नस्लें हैं वो 16 है। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करना भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय को पशु नस्लें हैं, भारतीय गो पशु नस्लें हैं, भारतीय गो पशु नस्लें कौन सी हैं? यहाँ पे गो है। भारतीय गो पशु नस्लें कौन सी हैं? तो भारतीय गो पशु नस्लें कुब्बड़धारी नस्लें हैं, क्योंकि भारत में जितनी भी गो पशु है या देसी नस्लें जिसको हम बोलते हैं उसमें सभी में कुब्बड़ पाया जाता है, तो उसको कुब्बड़धारी नस्लें कहते हैं। लेकिन जो भी विदेशी नस्लें हैं उसमें कुब्बड़ नहीं पाया जाता, कुब्बड़ एब्सेंट होता है, इसलिए उसको कुब्बड़धारी या कुब्बड़ एब्सेंट धारी नस्लें बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपशु की करण स्विस, गोपशु की एक नस्ल है करण स्विस, उसका संकरण, ये करण स्विस है वो किसके संकरण से प्राप्त हुई है? तो लाल सिंधी और ब्राउन स्विस से, ब्राउन फिश से ये नस्लें हमें प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय समन्वित भैंस अनुसंधान परियोजना किसके द्वारा चलाई गई? अखिल भारतीय समन्वित भैंस अनुसंधान परियोजना किसके द्वारा चलाई गई? तो ये परियोजना है वो भी ICAR के द्वारा चलाई गई। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में शुरू भारत में भारत में शुरू में सबसे भारी गाय की नस्लें, भारत में सबसे भारी गाय की नस्लें कौन सी है? तो सबसे भारत में सबसे भारी गाय की नस्लें हैं वो है कांकरेज। नेक्स्ट है, बोझा ढोने के लिए गाय की कौन सी नस्ल सर्वोत्तम है? बोझा ढोने के लिए गाय की कौन सी नस्ल है वो सर्वोत्तम है? वो नागौरी नस्ल है। गाय की किस नस्ल के कान लटके पत्ती के समान होते हैं? लटके हुए पत्ती के समान किस गाय की नस्ल की मुख्य विशेषता है? तो वो है गिर की। गिर गाय के कान है वो लटके हुए और पत्ती के समान है दिखाई देते हैं। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गो पशु में नारी निरीक्षण का स्थान, गो पशु में नारी का निरीक्षण किस स्थान से किया जाता है? तो उस स्थान का नाम है थूथन। सवाई चाल के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सवाई चाल वाला। सवाई चाल के लिए प्रसिद्ध गाय की नस्ल कौन सी है? सवाई चाल के लिए प्रसिद्ध गाय की नस्ल कौन सी है? कांकरेज है। गाय के दुग्ध में वसा रेट ठोस पदार्थ, वसा जिसमें वसा उपस्थित रहती है या वसा रेट ठोस पदार्थ कितना होता है, तो उसकी मात्रा 8.5% होती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन वाली, विश्व में सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन वाली गाय की नस्ल कौन सी है? तो विश्व में सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन वाली गाय की नस्ल होल्स्टीन फ्रीजियन है, जिसको अमूमन भाषा में एच एफ कहा जाता है, शॉर्टकट में एच एफ कहा जाता है। और इसी गाय की, इसी गाय की नस्ल में सबसे कम वसा प्रतिशत पाया जाता है। इसी गाय की नस्ल में सबसे कम वसा प्रतिशत पाया जाता है और इसके दूध में वसा प्रतिशत होता है 2.5 से 3.5% तक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेशी गायों की सर्वोत्तम वसा, सर्वोत्तम वसा प्रतिशत वाली नस्ल कौन सी है? तो सर्वोत्तम वसा प्रतिशत वाली नस्ल कौन सी है? वो जर्सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक दुग्ध उत्पादन कौन से पशु से होता है? भारत में सबसे अधिक दुग्ध उत्पादन है वो कौन से पशु से होता है? वो होता है भैंस से। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करते रहिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है जलेबी के आकार के सींग किस भैंस की नस्ल के होते हैं? जलेबी के आकार के सींग किस भैंस की नस्ल के होते हैं?
तो जलेबी के आकार के सींग हैं वो मुर्रा नस्ल की भैंस के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दलदली भैंस मुख्यतः किसके लिए प्रयोग की जाती है? दलदली भैंस मुख्यतः किसके लिए प्रयोग की जाती है? दलदली का मतलब हो गया कि जो भैंस जो भैंस पानी में न रहकर दलदली क्षेत्र में ज्यादा रहना पसंद करती है उसको दलदली वाली भैंस बोलते हैं। जो पानी में रहना पसंद करती है उसको पानी वाली भैंस बोलते हैं। तो दलदली भैंस है उसको बाहर ढोने के लिए उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी भैंस की नस्ल के दुग्ध में सर्वाधिक वसा प्रतिशत पाया जाता है? वो पाया जाता है भदावरी में, और इसमें वसा प्रतिशत तेरह परसेंट तक होता है। तेरह परसेंट तक भदावरी के दुग्ध में वसा का आंकलन किया गया। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान स्थित है। केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान है वो कहाँ पर स्थित है? तो केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान है वो हिसार में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में भैंस के मान्यता प्राप्त कितनी नस्लें हैं? तो भारत में मान्यता प्राप्त कुल नस्लें भैंस की सोलह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार में कितनी प्रतिशत भैंसें भारत में पाई जाती है? संसार की कितनी प्रतिशत भैंसें भारत अकेले में पाई जाती है? तो वो है चौपन प्रतिशत। संसार की टोटल चौपन परसेंटेज भैंसें हैं वो भारत में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दरांती के आकार के सींग, दरांती के आकार के सींग भैंस की नस्ल की मुख्य विशेषता है। दरांती के आकार के सींग होते हैं वो भैंस की कौन सी नस्ल के मुख्य विशेषता है? तो वो सुरती की मुख्य विशेषता है। जलेबी के आकार के सींग मुर्रा नस्ल की भैंस की मुख्य विशेषता होती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सबसे अधिक दुग्ध देने वाली, सॉरी एक क्वेश्चन रह गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्रा नस्ल की भैंस का आवरण मतलब सींग का आवरण किस प्रकार का होता है? मुर्रा नस्ल की भैंस होती है उसके सींग का आवरण किस प्रकार का होता है? तो उसके काले रंग का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सबसे अधिक दुग्ध देने वाली बकरी की नस्ल कौन सी है? विश्व में सबसे अधिक दुग्ध देने वाली बकरी की नस्ल होती है वो होती है सोनेन। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करते रहिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराड़ी नस्ल कौन से देश की है? मराड़ी बकरी की एक नस्ल है, वो कौन से देश की है, सर्वाधिक कौन से देश में पाई जाती है? तो वो अफ्रीका देश में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में संसार की कितनी प्रतिशत बकरियां पाई जाती है? भारत में संसार की कुल कितने परसेंटेज बकरियां पाई जाती है? तो वो इकतीस परसेंटेज बकरियां संसार की ओनली फॉर भारत में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ और बकरी दोनों की गर्भावधि कितनी दिन की होती है? भेड़ और बकरी दोनों की गर्भावधि कितने दिन की होती है? तो दोनों की गर्भावधि है वो एक सौ इक्यावन दिन की होती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ बकरी की औसत श्वास गति कितनी होती है? भेड़ और बकरी की औसत श्वास गति प्रति मिनट कितनी होती है? तो वो होती है चौदह से बाईस प्रति मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बकरी के मांस को क्या कहा जाता है? बकरी के मांस को क्या कहा जाता है? तो बकरी के मांस को चेवन कहा जाता है। नेक्स्ट है, केंद्रीय भेड़ व ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय भेड़ और ऊन दोनों के अनुसंधान संस्थान है वो कहाँ पर स्थित है? तो वो दोनों कहाँ पे स्थित है? अविका नगर टोंक में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ से प्राप्त होने वाले मांस को क्या कहा जाता है? भेड़ से प्राप्त होने वाले मांस को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? मटन कहा जाता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मादा मेमना किस नाम से जाना जाता है? मादा मेमना को किस नाम से जाना जाता है? तो मादा मेमना को इव नाम से जाना जाता है, इव नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार में मेरिनो ऊन का कितना प्रतिशत योगदान है? मेरिनो ऊन का कितना प्रतिशत योगदान है? तो सबसे ज्यादा ऊन है वो मेरिनो से ही प्राप्त की जाती है और इसका योगदान अस्सी प्रतिशत होता है। क्लोन द्वारा तैयार प्रथम भेड़ का नाम, क्लोन द्वारा तैयार प्रथम भेड़ का नाम क्या है? तो क्लोन द्वारा तैयार प्रथम भेड़ का, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, क्लोन द्वारा तैयार प्रथम भेड़ का नाम क्या है? डोली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध में लैक्टोज किस रूप में पाया जाता है? दुग्ध में लैक्टोज है वो किस रूप में उपस्थित होता है? तो वो दुग्ध में लैक्टोज घुला हुआ होता है, इसलिए वो सोल्यूबल होता है या इसको सॉल्यूशन भी कहा जाता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करते रहिएगा भी, ठीक है, ताकि वो भी क्लास से जुड़ सके और इन क्लासों का लाभ उठा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध में प्रोटीन किस अवस्था में स्थित है, या दुग्ध में प्रोटीन है वो किस अवस्था में रहती है? तो वो कोलाइडियल अवस्था के अंतर्गत दुग्ध में प्रोटीन उपस्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे ज्यादा ऊन उत्पादन करने वाला राज्य, भारत में सबसे ज्यादा ऊन उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो भारत में सबसे ज्यादा ऊन उत्पादन करने वाला राज्य है वो राजस्थान है, जो कि पूरे भारत के 33% ऊन का उत्पादन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ की राजधानी नस्लों में सबसे अच्छी ऊन किस नस्ल से प्राप्त होती है? भेड़ की अगर भारत में बात करें, पूरे भारत के अंतर्गत बात करें तो भेड़ की ऐसी कौन सी नस्ल है जिससे सबसे अच्छी ऊन प्राप्त होती है? तो वो भेड़ की नस्ल है चोकला। कौन सी नस्ल है? चोकला नस्ल से सबसे अच्छी ऊन प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ की कौन सी नस्ल प्रतिकूल वातावरण के प्रतिरोधक मानी जाती है? प्रतिकूल वातावरण के प्रतिरोधक मानी जाती है, मतलब सबसे ज्यादा गर्मी भी सहन कर सकती है और सर्दी भी सहन कर सकती है, ज्यादा सर्दी हो तो भी सहन कर सकती है, ज्यादा गर्मी हो तो भी सहन कर सकती है, सूखा भी सहन कर सकती है, ठीक है, अगर पानी की मात्रा उसे कम मिले तो भी वो सहन कर सकती है। तो ऐसी भेड़ की कौन सी नस्ल है? तो ऐसी भेड़ की नागौरी नस्ल है। नागौरी नस्ल की भेड़ में ये सभी कैरेक्टरिस्टिक मौजूद होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ों के झुंड को किस नाम से जाना जाता है? भेड़ों के झुंड मतलब बहुत सारी भेड़ें एक जगह उपस्थित है, तो ये, ये क्या हो गया? भेड़ों का झुंड हो गया। तो भेड़ों के झुंड को किस नाम से जाना जाता है? तो भेड़ों के झुंड को फ्लॉक नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ों में नर किस नाम से जाना जाता है? भेड़ों के अंदर जो नर मेमना होता है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो उसको रेम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ों में नया जन्म लेने वाला बच्चा, भेड़ों में जो नया बच्चा जन्म लेता है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो उसको लैम्ब के नाम से जाना जाता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करते रहिएगा भी, ताकि वो भी इन क्लासों का लाभ उठा सके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ों में बंध्याकरण नर मेमने का मांस किस नाम से जाना जाता है? बंध्याकरण नर मेमना मतलब उसको बंध्याकृत कर दिया गया है, वो जनन नहीं कर सकता, ठीक है, बंध्याकृत नर मेमना कहलाता है। और उसके मांस को किस नाम से जाना जाता है? तो उसके मांस को विडर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ों में मेंटिंग की क्रिया क्या कहलाती है? भेड़ों में मेंटिंग की क्रिया क्या कहलाती है, या उसको जनन की क्रिया भी बोल सकते हैं, रिप्रोडक्शन की क्रिया भी बोल सकते हैं। तो इस क्रिया को क्या बोला जाता है? टैपिंग बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सबसे ज्यादा ऊंट, राजस्थान में सबसे ज्यादा ऊंट कौन से जिले में पाए जाते हैं? तो राजस्थान में सबसे ज्यादा ऊंट है वो बाड़मेर जिले के अंतर्गत पाए जाते हैं। और एक और बता दूं, भारत में भी सबसे ज्यादा ऊंट है, भारत में सबसे ज्यादा ऊंट है वो राजस्थान के अंदर पाए और जाते हैं। राजस्थान में एक कुबड़ वाले ऊंट पाए जाते हैं, लेकिन दो कुबड़ वाले ऊंट जम्मू कश्मीर के अंदर पाए जाते हैं। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बार में एक ऊंट कितने लीटर पानी पी सकता है? एक बार में एक ऊंट कितने लीटर पानी पी सकता है? तो एक बार में एक ऊंट है वो 130 लीटर पानी पी सकता है, 130 लीटर एक साथ में पानी पी सकता है। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऊंट की, ऊंट में मुख्य बीमारी कौन सी पाई जाती है? ऊंट के अंतर्गत मुख्य, ऊंट के अंदर मुख्य बीमारी कौन सी पाई जाती है? तो ऊंट के अंदर मुख्य बीमारी है वो सर्रा बीमारी मुख्य रूप से ऊंट के अंतर्गत मुख्य बीमारी के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में दो कुबड़ वाले ऊंट, पहले भी मैंने बता दिया दो कुबड़ वाले ऊंट कहाँ पाए जाते हैं? तो लद्दाख जम्मू कश्मीर के अंतर्गत दो कुबड़ वाले ऊंट पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंट में औसत हृदय दर कितनी होती है? ऊंट में औसत हृदय दर अगर पूछी जाए तो उसके अंतर्गत 30 बीट्स पर मिनट होती है, एक मिनट के अंदर उसका हृदय 30 बार धड़कता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंट के पैर में कितने भाग पाए जाते हैं? ऊंट के सॉरी पेट में कितने भाग पाए जाते हैं? तो ऊंट के पेट में मुख्यतः तीन भाग पाए जाते हैं, उसके पेट में रुमेन नहीं पाया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंट की गर्भावधि कितने दिन की होती है? ऊंट की गर्भावधि कितने दिन की होती है? ऊंट की गर्भावधि है वो 390 से 410 दिन की होती है। ठीक है, विश्व भर के ऊंट की नस्लों में सबसे सुंदर नस्ल कौन सी है? बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, रट लो इसको। तो विश्व भर की ऊंट की नस्लों में सबसे सुंदर नस्ल है वो अपने बीकानेर की सबसे सुंदर नस्ल है मानी गई है। और नेक्स्ट वाला क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में प्रमुख किस जाति के द्वारा ऊंट पाले जाते हैं? ऊंट पाले जाते हैं, ऊंट आएगा यहाँ पे, किस जाति के द्वारा ऊंट पाले जाते हैं या ऊंट पालक जाति के रूप में किसको जाना जाता है? तो वो है राइका जनजाति को ऊंट पालक के रूप में जाना जाता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवारी के हिसाब से सबसे प्रसिद्ध ऊंट की नस्ल है। सवारी के लिए प्रसिद्ध ऊंट की नस्ल कौन सी है? वो है गोमट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र है वो बीकानेर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देसी मुर्गियों की नस्लों में लड़ाई के लिए प्रसिद्ध नस्ल कौन सी है? देसी मुर्गियों की नस्लों में लड़ाई के लिए सबसे प्रसिद्ध मुर्गी की नस्ल है वो कौन सी है? असील है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देसी मुर्गियों की नस्लों में मांस के लिए सबसे प्रसिद्ध नस्ल कौन सी है? मांस जिससे सबसे अच्छा मांस प्राप्त होता है तो वो मांस की नस्ल कौन सी है? कड़कनाथ है। कड़कनाथ मांस के लिए सबसे प्रसिद्ध मुर्गियों की नस्लों में से एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गियों के अंडे से चूजे, मुर्गियों के अंडे से चूजे, चूजे बाहर आने में कितना समय लगता है? तो चूजे बाहर आने में कितना समय लगता है? 21 दिन का समय लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गियों के शरीर में सबसे बड़ी मांस ग्रंथि कौन सी होती है? सबसे बड़ी मांस ग्रंथि मुर्गियों के शरीर में कौन सी होती है? तो वो कौन सी होती है? यकृत होती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गी के शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? मुर्गी के शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? तो मुर्गी के शरीर का सबसे बड़ा अंग रिजार्ड होता है। रानीखेत बीमारी किसके द्वारा फैलती है? रानीखेत मुर्गियों में मुख्यतः बीमारी होती है रानीखेत, ठीक है, मुर्गियों में फैलने वाली बीमारी है। और ये किसके द्वारा फैलती है? तो ये वायरस के द्वारा फैलने वाली बीमारी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडे का छिलका किसका बना होता है? अंडे का छिलका बाहर से क्या होता है? कठोर होता है। अंडे का छिलका बाहर से क्या होता है? कठोर होता है। तो ये किसका बना होता है? C A C O three calcium carbonate का बना होता है। अंडे का पीला रंग किसके कारण होता है? अंडे के अंदर पीला पीला पित्त पाया जाता है, जो इसके अंदर पीला रंग होता है वो किसके कारण होता है? तो वो जेंथोफिल के कारण अंडे का पीला रंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करते रहिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडे की गुणवत्ता किसके द्वारा तय की जाती है? अंडे की गुणवत्ता किसके द्वारा तय की जाती है? अंडे की गुणवत्ता का मतलब हो गया कि अंडे में चूजा उपस्थित है या नहीं, यह किसके द्वारा तय किया जाता है? तो ये कैंडलिंग के द्वारा तय किया जाता है। अंडे को ऊपर उठाकर नीचे कैंडलिंग की रोशनी देकर देखा जाता है कि उसमें बच्चा उपस्थित है या नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ सप्ताह से एक वर्ष, आठ सप्ताह से एक वर्ष के नर चूजों को क्या कहा जाता है? आठ सप्ताह से एक वर्ष के नर चूजों को कोंक्रिल्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक विधि से चूजे पालने के लिए प्रति मुर्गी चूजों की संख्या कितनी होती है? प्राकृतिक विधि में अगर हम चूजे पालना चाहते हैं तो प्रति मुर्गी कितने चूजे पाल सकती है? तो प्रति मुर्गी 10 से 12, 10 से 15 चूजे पाल सकते हैं। मुर्गी उसको सेकने का कार्य करती है। सेकने का मतलब उसको उष्मा प्रदान करती है ताकि उसमें बच्चे बन सके। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गी के लिए प्रतिदिन कितने घंटे प्रकाश की आवश्यकता होती है? मुर्गी के लिए प्रतिदिन कितने घंटे प्रकाश की आवश्यकता होती है? तो मुर्गी के लिए प्रतिदिन 14 से 16 घंटे प्रकाश की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध ज्वर नामक बीमारी किस की कमी से होती है? पशुओं में जो दुग्ध देते हैं उस पशुओं में दुग्ध ज्वर नामक बीमारी होती है। वो बीमारी किसकी कमी से होती है? तो वो उसके शरीर में कैल्शियम की कमी के कारण वो बीमारी हो जाती है। तो कैल्शियम की कमी के कारण दुग्ध ज्वर नामक बीमारी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे को मां से अलग कर कर पालने की विधि क्या कहलाती है? बच्चे को मां से अलग कर लिया जाता है, उसके बाद उसको पाला जाता है, तो यह मेथड क्या कहलाता है? तो यह मेथड क्या कहलाता है? विनिंग प्रक्रिया कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय व भैंस के तापक्रम किसके द्वारा ज्ञात किया जाता है? गाय व भैंस में तापमान किसके द्वारा ज्ञात किया जाता है? तो किसके द्वारा? थर्मामीटर के द्वारा गाय व भैंस में टेम्परेचर ज्ञात कर लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सींग रोधन में गर्म लोहे की छड़ का तापमान कितना होता है? जब किसी भी पशु का सींग रोधन किया जाता है, मुख्यतः गाय में यह प्रक्रिया अपनाई जाती है। गाय का जब सींग रोधन की प्रक्रिया की जाती है तो लोहे की छड़ द्वारा जब हम गाय के सींगरोधन करते हैं तो लोहे की छड़ का टेम्परेचर कितना होता है? तो 538 डिग्री सेंटीग्रेड लोहे की छड़ का टेम्परेचर रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं में दुग्ध उतारने के लिए सहायक हार्मोन कौन सा है? पशुओं में दुग्ध उतारने के लिए सहायक हार्मोन कौन सा होता है? तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस पशु का गुणांक अंक, जिस पशु का गुणांक अंक 80 से 85 के मध्य होता है तो वह किस श्रेणी में आता है? तो वह अच्छे पशु की श्रेणी के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन्म से ही या प्रजाति के पशुओं का लक्षण स्वरूप सींग रहित होना क्या कहलाता है? जन्म से ही जिस पशु के सींग उपस्थित नहीं है, जो सींग रहित है, तो उसको क्या बोला जाता है? उसको पोल्ड कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय गो पशु में सींग में पहला छल्ला कितने वर्ष बाद निकलता है? पहला छल्ला है वो कितने वर्ष बाद निकलता है? बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। जब हम आ, सींग से हम उसकी आयु ज्ञात करते हैं तो भी यह बहुत महत्वपूर्ण लगता है। तो पहला छल्ला है वो तीन वर्ष के बाद निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशु में कर्तनक दांत कितने जोड़े होते हैं? तो पशु में कर्तनक दांत है वो चार जोड़ी पशु के अंदर कर्तनक दांत उपस्थित होते हैं। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खीस का पीएच मान कितना होता है? खीस का पीएच मान कितना होता है? तो खीस का पीएच मान है वो 5.4 होता है। खीस का पीएच मान 5.4 होता है। दुग्ध में वसा किस रूप में उपस्थित रहती है? दुग्ध में वसा, दुग्ध के अंदर वसा होती है वो किस रूप में उपस्थित रहती है? दूध के अंदर वसा है वो पायस के रूप में उपस्थित रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध का सफेद रंग किसके कारण होता है? तो दुग्ध का सफेद रंग है वो केसीन के कारण होता है। दुग्ध का पीला रंग किसके द्वारा होता है? तो दुग्ध का पीला रंग है वो केरोटिन के द्वारा दुग्ध का पीला रंग होता है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि दुग्ध में विकसित या वास्तविक अम्लता, या तो दुग्ध में अम्लता को विकसित किया हुआ हो या फिर वास्तविक हो, उप, उसमें नेचुरल हो, किसके कारण होती है वो अम्लता? किसके कारण होती है? तो वो अम्लता लैक्टोज के लैक्टिक अम्ल में बदलने के कारण होती है। जब लैक्टोज है वो लैक्टिक अम्ल में बदल जाता है तो वो वास्तविक अम्लता आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध का औसत पीएच मान कितना होता है? तो दुग्ध का औसत पीएच मान है वो 6.6 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से मुख्य अवयव दुग्ध में गाढ़ापन, मतलब दुग्ध को गाढ़ा करने में सहायता करते हैं, तो वो कौन से हैं? वो है केसीन, वसा और एल्ब्यूमिन। केसीन, वसा और एल्ब्यूमिन ऐसे घटक होते हैं जो दुग्ध को गाढ़ा करने में मदद करते हैं। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध में पानी मिलाने या क्रीम निकालने पर, दुग्ध में या तो पानी मिलाएं या फिर क्रीम निकालने पर दुग्ध का रंग किस प्रकार का दिखाई देता है? तो दुग्ध का रंग है वो हल्का नीला दिखाई देने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दुग्ध का आपेक्षिक घनत्व किसके द्वारा ज्ञात किया जाता है? दुग्ध का आपेक्षिक घनत्व किसके द्वारा ज्ञात किया जाता है? तो दुग्ध का आपेक्षिक घनत्व है वो लैक्टोमीटर के द्वारा ज्ञात किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध का वसा परीक्षण किस विधि द्वारा किया जाता है? दुग्ध के अंदर वसा उपस्थित है या नहीं है, यह परीक्षण किस विधि के द्वारा किया जाता है? तो यह परीक्षण गर्बर विधि के द्वारा ज्ञात किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्बर मशीन में कितने आरपीएम पर कितने समय के लिए चलाया जाता है? उसके अंदर आरपीएम प्रति मिनट कितने राउंड होते हैं और कितने समय के लिए चलाया जाता है? तो उसके अंदर प्रति मिनट 1100 आरपीएम होता है और उसे 3 से 5 मिनट के लिए चलाया जाता है। उसके बाद उसका वसा का परीक्षण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध का उबाल बिंदु होता है। दुग्ध का उबाल बिंदु कितना होता है? तो दुग्ध का उबाल बिंदु है वो 100.5 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? दुग्ध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने के लिए लैक्टोमीटर रीडिंग ली जाती है, तो उसे लैक्टोमीटर परीक्षण बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय व भैंस के दुग्ध के मिश्रण का पता किस विधि के द्वारा लगाया जाता है? जब गाय व भैंस के दुग्ध को मिला दिया जाता है तो किस प्रकार पता चलता है कि ये गाय का भैंस है और इसमें मिक्स भैंस, गाय के दुग्ध में भैंस का है या भैंस के दुग्ध में गाय का मिश्रण है, तो यह परीक्षण है वो हंसा परीक्षण कहलाता है। चलिएगा दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करना, ठीक, शेयर करना मत भूलना। और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पास में लगे बेल आइकन को भी दबा लो ताकि आने वाली प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध का ताप स्थिरांक, दुग्ध का ताप स्थिरांक का पता लगाने के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? तो उसके लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? उसके लिए सीओबी टेस्ट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध के पाश्चुरीकरण क्षमता का पता करने के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? दुग्ध के पाश्चुरीकरण क्षमता का पता करने के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? तो उसके लिए फॉस्फेट परीक्षण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गो पशुओं में कितनी दुग्ध नलिकाएं पाई जाती है? गो पशु के अंतर्गत कौन कितनी दुग्ध नलिकाएं पाई जाती है, उनकी संख्या कितनी होती है? तो इनकी संख्याएं हैं वो 8 से 12 होती है।
चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगर आप कोई भी exam देना, देने के लिए जाते हो तो उससे पहले ये क्वेश्चन एक बार आप जरूर पढ़कर जाना, क्योंकि उस परीक्षा में आने वाले, उस परीक्षा में आने वाले 70 से 80 परसेंटेज, 70 से 80 परसेंटेज क्वेश्चन इन्हीं से कवर होता है। तो हम animal husbandary हो गया, हॉर्टिकल्चर हो गया, सोइल साइंस हो गया, एग्रोनॉमी हो गया, अलग-अलग के क्वेश्चन, वन लाइनर क्वेश्चन आपके लिए लेकर आएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पास में लगे बेल आइकन को भी दबा लो और ज्यादा से ज्यादा क्लासों को अपने दोस्तों के पास शेयर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध स्राव के लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है? दुग्ध स्राव के लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है? तो प्रोलैक्टिन जिम्मेदार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशु में दुग्ध चढ़ाने की क्रिया कौन से हार्मोन प्रभावित करता है? कौन सा हार्मोन से प्रभावित होती है, कौन सा हार्मोन प्रभावित करता है? तो उस हार्मोन का नाम है एड्रेनलिन हार्मोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं में दुग्ध स्राव के प्रारंभ को क्या कहा जाता है? पशुओं में जब दुग्ध स्राव प्रारंभ हो जाता है तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको लैक्टोजेनेसिस कहा जाता है। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? लैक्टोजेनेसिस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध में उपस्थित कुल प्रोटीन, दुग्ध में उपस्थित कुल प्रोटीन केसीन, कुल प्रोटीन होती है उसमें केसीन का कितना प्रतिशत भाग होता है? तो दुग्ध में उपस्थित कुल प्रोटीन के अंतर्गत केसीन का अगर भाग देखा जाए तो 80 से 83 प्रतिशत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध में किस तत्वों की कमी प्रमुखता से पाई जाती है? दुग्ध में किस तत्वों की कमी मुख्यतः पाई जाती है? तो वो तत्व, वह तत्व होता है लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डबल टोन्ड दूध में वसा की मात्रा कितनी पाई जाती है? डबल टोन्ड दूध में वसा की मात्रा है वो 1.5% पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध में प्रोटीन किस अवस्था में पाई जाती है? दुग्ध के अंदर प्रोटीन है वो किस अवस्था में रहती है? तो दुग्ध के अंदर प्रोटीन है वो कोलाइड अवस्था के अंदर प्रेजेंट रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध में पाई जाने वाली बफर वैल्यू किसके कारण होती है? दुग्ध के अंदर बफर वैल्यू पाई जाती है बीएफ, वह किसके कारण होता है? तो वह प्रोटीन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध का सबसे ज्यादा परिवर्तनशील घटक किसको माना जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है भाई। दुग्ध का सबसे ज्यादा परिवर्तनशील घटक है वो वसा को माना जाता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करते रहिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध शर्करा लैक्टोज, दुग्ध शर्करा लैक्टोज किससे बनी होती है? दुग्ध शर्करा लैक्टोज है वो किससे बनी होती है? लैक्टोज है वो glucose plus galactose, glucose plus galactose से मिलकर बनी होती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध का निर्जमीकरण कितने डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर किया जाता है? निर्जमीकरण का मतलब हो गया उसमें उपस्थित सभी जीवाणु को नष्ट करना। तो दुग्ध का निर्जमीकरण है वो 115 से 120 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस क्रीम में वसा की मात्रा 60% से ही अधिक होती है उसे क्या कहा जाता है? तो ऐसी क्रीम को क्या बोला जाता है? प्लास्टिक क्रीम बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेबल क्रीम, टेबल क्रीम में वसा की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो टेबल क्रीम में वसा की प्रतिशत मात्रा 18% होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रीम स्पेक्टर का हृदय किसे कहा जाता है? क्रीम स्पेक्टर का हृदय, जिस प्रकार मानव में हृदय रक्त का संचरण करता है, पूरे शरीर में रक्त को पहुंचाता है, उसी प्रकार क्रीम का मुख्य हृदय किसे कहा जाता है? क्रीम स्पेक्टर का मुख्य हृदय किसे कहा जाता है? तो क्रीम स्पेक्टर का मुख्य हृदय ब्राउल को कहा जाता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आदर्श दही में अम्लता कितनी प्रतिशत होती है? एक आदर्श दही में अम्लता है वो कितनी परसेंट उपस्थित होती है? तो आदर्श दही में अम्लता है वो 0.75 से 0.95% तक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जामन में उपस्थित जीवाणु दही में कौन से विटामिन बनाने में सहायक होते हैं? जब दूध के अंदर दूध को फाड़ा जाता है तो उसमें जामन मिलाया जाता है, ठीक है, थोड़ी मात्रा में जामन मिलाया जाता है, तो वो जामन जीवाणु के कौन से विटामिन, कौन से विटामिन को बनाते हैं? तो वो विटामिन बी व सी को मुख्यतः बनाने में सहायक होते हैं। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दही, दही में कौन से खनिज तत्व दुग्ध की अपेक्षा अधिक होते हैं? दही में दुग्ध की अपेक्षा कौन से खनिज तत्व ज्यादा मात्रा में उपस्थित होते हैं? तो वो है कैल्शियम और फास्फोरस। कैल्शियम और फास्फोरस तत्व अधिक मात्रा में उपस्थित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दही बनाने हेतु लिए जाने वाले दुग्ध की अम्लता कितनी होती है? दही बनाने के लिए जब दुग्ध लिया जाता है उसमें अम्लता कितनी परसेंट होती है? तो उसमें अम्लता 0.16 से भी कम होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्मियों में दही कितने समय में तैयार हो जाता है? गर्मियों के अंदर दही कितने समय में तैयार हो जाता है? तो गर्मियों के अंदर दही तैयार होने में समय है वो छह से आठ घंटे लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्दियों में दही कितने घंटे में तैयार हो जाता है? सर्दियों में दही को तैयार होने के अंदर 10 से 14 घंटे का समय लगता है। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दही को कितने डिग्री सेल्सियस तापमान पर रखना चाहिए? दही को कितने डिग्री सेंटीग्रेड सेल्सियस तापमान पर रखना चाहिए? तो 22 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर रखना चाहिए। दही में जामन कितनी डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर मिलाते हैं? तो दही में जब जामन मिलाते हैं तो उसका तापमान है वो 21 डिग्री के करीब होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घी में कौन से विटामिन की प्रचुरता पाई जाती है? तो घी में विटामिन ए की मात्रा है वो प्रचुरता पाई जाती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घी में उपस्थित घी में घी में उपस्थित घी की उपस्थिति में आंतों में कौन सा विटामिन बनता है? घी की उपस्थिति में आंतों में कौन सा विटामिन है बनता है? तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध से बनने वाले पदार्थों में सबसे ज्यादा निर्माण किसका होता है? दूध से बनने वाले पदार्थों में सबसे ज्यादा निर्माण किसका होता है? तो वो होता है घी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कितने प्रतिशत दुग्ध का घी बनता है? तो भारत में कुल उपस्थित दुग्ध का 28% घी का निर्माण होता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध चूर्ण में अधिकतम दुग्ध चूर्ण होता है उसमें दुग्ध चूर्ण में अधिकतम प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है? प्रोटीन की मात्रा कितनी, प्रोटीन आएगा आप पे, प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है? तो प्रोटीन की मात्रा तीन प्रतिशत होती है। प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है? ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छेना किससे तैयार किया जाता है? छेना एक पदार्थ होता है जो दुग्ध से तैयार किया जाता है। कौन से दुग्ध से? फटे हुए दूध से छेना तैयार किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छेना के लिए प्रयोग, छेना के लिए प्रयोग दुग्ध को फाड़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? छेना में जब बनाते हैं तो उसमें दुग्ध को फाड़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो उस दुग्ध को फाड़ने के लिए लैक्टिक अम्ल और सिट्रिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध का पनीर बनाने के लिए स्कंदन के लिए क्या मिलाया जाता है? दुग्ध का फाड़ने के लिए स्कंदन के लिए क्या मिलाया जाता है? तो दूध को फाड़ने के लिए स्कंदन के लिए रेनेट का प्रयोग किया जाता है।
चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्खन में अधिकतम पानी की मात्रा कितनी होती है? मक्खन में अधिकतम पानी की मात्रा कितनी परसेंटेज होती है? तो मक्खन में अधिकतम 20% पानी की मात्रा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घी को कौन से बर्तनों में संग्रहण करना चाहिए? घी को कौन से बर्तन में संग्रहण कर कर रखा जाता है? तो टिन या एल्यूमिनियम के बर्तनों में संग्रहण कर कर रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घी को वायु की उपस्थिति में संग्रहण करने पर होती है। घी को जब वायु की उपस्थिति में संग्रहण कर दिया जाता है तो क्या हो जाता है? उसका ऑक्सीकरण हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, घी को संग्रहण कितनी डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर करना चाहिए? घी को संग्रहण कितने डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर करते हैं? तो घी को संग्रहण 0 से 5 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घी बनाने के लिए उपयुक्त तापमान कितना होना चाहिए? जब घी बनाया जाता है तो उसमें उपयुक्त तापमान कितना होता है? उसमें उपयुक्त तापमान है वो 110 से 120 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिकेट्स बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? रिकेट्स बीमारी है वो किसकी कमी के कारण होती है? तो रिकेट्स बीमारी है वो मेनली कैल्शियम की कमी के कारण होती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घेंगा रोग किसकी कमी के कारण होता है? घेंगा रोग पशु में होने वाला रोग है, यह किसकी कमी के कारण होता है? तो ये आयोडीन की कमी के कारण पशु में घेंगा रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का थक्का बनने में देरी किसकी कारण होती है? रक्त में थक्का नहीं बनता या फिर देरी से बनता है, यह किसके कारण होता है? विटामिन के की कमी के कारण रक्त का थक्का या तो नहीं बनता या फिर रक्त का थक्का देरी से बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गियों में कैनाबोलिज्म किसकी कमी के कारण होता है? मुर्गियों में कैनाबोलिज्म की प्रक्रिया किसकी कमी के कारण होती है? तो सोडियम क्लोराइड की कमी के कारण मुर्गियों में कैनाबोलिज्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडे देने वाली मुर्गियों को प्रकाश की आवश्यकता होती है। अंडे देने वाली मुर्गियों को मुख्यतः कितनी प्रकाश की आवश्यकता होती है? तो उसको 14 घंटे प्रकाश की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरीब की गाय किसे कहते हैं?
गरीब की गाय किसे कहा जाता है? तो गरीब की गाय बकरी को गरीब की गाय कहा जाता है। सर्वाधिक वसा किसके दुग्ध में पाई जाती है? सर्वाधिक वसा किस में पाई जाती है? तो सर्वाधिक वसा है वो घी के अंतर्गत पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबे कान वाली भेड़ की नस्ल कौन सी है? विश्व के अंदर ऐसी कौन सी भेड़ की नस्ल है जिसके कान सबसे लंबे होते हैं? तो वो भेड़ की नस्ल है लोही। लोही भेड़ की नस्ल के विश्व में सर्वाधिक लंबे कान पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास है, रानीखेत रोग मुख्यतः किसका है? रानीखेत रोग मुख्यतः किसका होता है? तो रानीखेत रोग है वो मुख्यतः मुर्गियों के अंदर होता है। मुर्गियों का मुख्य रोग कौन सा है? रानीखेत रोग है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवारी के लिए प्रसिद्ध ऊंट, सवारी के लिए प्रसिद्ध ऊंट की नस्ल कहाँ की है? तो सवारी के लिए प्रसिद्ध ऊंट की नस्ल है वो उदयपुर की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइलेज बनाने हेतु उपयुक्त फसल कौन सी होती है? साइलेज बनाने के लिए उपयुक्त फसल कार्बोहाइड्रेट वाली फसलें साइलेज के लिए उपयुक्त होती है, लेकिन कार्बोहाइड्रेट में ही कौन सी फसल है? तो कार्बोहाइड्रेट में ही मक्का है वो साइलेज के लिए उपयुक्त फसल है होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड कब प्रारंभ हुआ था? ऑपरेशन फ्लड का उद्देश्य था दुग्ध उत्पादन को बढ़ाना। तो ऑपरेशन फ्लड कब प्रारंभ हुआ था? ऑपरेशन फ्लड है वो 1970 को प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्ड फ्लू बीमारी मुख्यतः किसकी है? बर्ड फ्लू बीमारी मुख्यतः किसकी है? तो बर्ड फ्लू बीमारी है वो मुख्यतः मुर्गियों के अंदर पाई जाती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोनेन का मूल स्थान है, सोनेन का मूल स्थान कहाँ है? तो सोनेन का मूल स्थान है वो स्विट्जरलैंड माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमूल डेयरी की स्थापना कब हुई थी? अमूल डेयरी की स्थापना कब हुई? अमूल डेयरी की स्थापना है वो 1840 के अंतर्गत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरे चारे को गड्ढे में दबाकर रखना हो तो उस हरे चारे को जब गड्ढे में दबाकर रखा जाता है तो उसमें नमी की मात्रा होती है, तो उसमें नमी पदार्थ होता है तो कितना होता है? सॉरी, शुष्क पदार्थ, शुष्क पदार्थ, नमी नहीं, शुष्क पदार्थ कितना होता है? तो शुष्क पदार्थ है वो 30 से 35% उसके अंदर शुष्क पदार्थ है प्रेजेंट होता है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विनिंग किसे कहते हैं? विनिंग एक टर्म है, टर्मिनोलॉजी है, और वह विनिंग किसको कहते हैं? बछड़े को जब बछड़े को जब मां से अलग कर कर पाला जाता है, बछड़े को जब मां से अलग कर कर पाला जाता है तो उस टर्म को क्या बोला जाता है? विनिंग बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड का उद्देश्य क्या है? ऑपरेशन फ्लड का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो ऑपरेशन फ्लड का मुख्य उद्देश्य था दुग्ध उत्पादन को बढ़ाना। नेक्स्ट है, फिनोल एक है, फिनोल एक क्या है? फिनोल एक जीवाणुरोधी रसायन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरंडी का तेल प्रयोग किया जाता है। अरंडी का तेल किस लिए प्रयोग किया जाता है? तो अरंडी का तेल है वो मृदुरोचक के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरल हाइड्रेक्स का प्रयोग किया जाता है। तो क्लोरल हाइड्रेक्स का प्रयोग है मुख्यतः निंद्रा के लिए क्लोरल हाइड्रेक्स का प्रयोग किया जाता है। क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपना दोस्तों के पास शेयर करते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं में माता रोग का टीकाकरण कब किया जाता है? पशुओं में एक रोग लगता है उसे माता रोग बोलते हैं, इसका टीकाकरण कब किया जाता है? तो इसका टीकाकरण है वो जनवरी फरवरी माह के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिंचड़ी ज्वर। चिंचड़ी ज्वर नाम एक रोग है, यह किसके द्वारा फैलता है? तो चिंचड़ी ज्वर रोग है वो प्रोटोजोआ के द्वारा फैलता है। चिंचड़ी ज्वर किसके द्वारा फैलता है? प्रोटोजोआ के द्वारा फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानीखेत बीमारी को सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रतिवेदित किया गया या रानीखेत बीमारी सर्वप्रथम किसके द्वारा देखी गई? तो देखने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या था? डायल था। डायल नाम के वैज्ञानिक द्वारा चिंचड़ी ज्वर को सर्वप्रथम देखा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसी कौन सी बीमारी है जिसमें आरबीसी खत्म होने लगती है? ऐसी कौन सी बीमारी है जिसमें आरबीसी धीरे धीरे खत्म होने लगती है? तो उस बीमारी का नाम है चिंचड़ी ज्वर। चिंचड़ी ज्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गियों में चेचक रोग का वायरस कौन सा है? मुर्गियों में चेचक रोग फैलता है उसका वायरस कौन सा है? तो उसके लिए वायरस है वो है बो, बोरिलियोटा एवियम, बोरिलियोटा एवियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानीखेत मुख्यतः किस में पाया जाता है? रानीखेत बीमारी होती है, यह मुख्यतः किस में पाई जाती है? तो रानीखेत मुख्यतः बीमारी है वो मुर्गियों के अंतर्गत पाई जाती है। रानीखेत बीमारी मुख्यतः मुर्गियों के अंदर पाई जाती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर करते रहिएगा अपने दोस्तों के पास। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, पास में लगे बेल आइकन को जरूर दबा लो ताकि आने वाली ऐसे ही मजेदार शानदार क्लासों का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गियों में होने वाला रोग। मुर्गियों में होने वाला रोग कौन सा है? खूनी पेचिश का कारक जीव कौन सा है? तो यह रोग किसके द्वारा फैलता है? तो ये रोग एक कोशिकीय प्रोटोजोआ के द्वारा फैलता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिंडरपेस्ट रोग का वायरस कौन सा है? रिंडरपेस्ट रोग का वायरस कौन सा है? तो रिंडरपेस्ट रोग का वायरस है वो मोराबिली वायरस है। मोराबिली वायरस रिंडरपेस्ट का मुख्य वायरस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशु के शरीर का कांपना तथा दांतों में कटकटाहट की आवाज आना मुख्यतः किस बीमारी के लक्षण हैं? शरीर कांपने लगता है, दांतों में कटकटाहट की आवाज आने लगती है, तो समझ लेना कि पशु में कौन सा रोग हो गया, पशु प्लेग नामक रोग हो गया है। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गलघोटू रोग का जीवाणु पाया जाता है। गलघोटू रोग का जीवाणु कहाँ पर पाया जाता है? तो गलघोटू रोग का जीवाणु है वो रक्त प्रणाली के अंतर्गत पाया जाता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हे बनाने के लिए, हे भी एक उत्तम प्रकार का चारा होता है जो फसलों से बनाया जाता है। तो हे बनाने के लिए सर्वोत्तम फसल कौन सी रहती है? तो हे बनाने के लिए सर्वोत्तम फसल होती है वो प्रोटीन वाली फसल होती है या प्रोटीन युक्त फसलों से हे बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरती, सुरती कौन सी भैंस की प्रमुख नस्ल है? कौन सी पशु की नस्ल है? तो सुरती है वो मुख्य भैंस की नस्ल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितनी उम्र की बकरी मांस के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है? सर्वोत्तम मांस के लिए उपयुक्त बकरी कौन सी होती है? तो दो से तीन माह की बकरी है वो सर्वोत्तम मांस के लिए उपयुक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भैंस के दुग्ध में मानक वसा प्रतिशत कितना होता है? मानक वसा प्रतिशत भैंस के दुग्ध में कितना होता है? छह पॉइंट सात प्रतिशत मानक वसा प्रतिशत भैंस के दुग्ध में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पशु को चलता फिरता फ्रीज कहा जाता है? चलता फिरता फ्रीज, जब जी चाहो फ्रीज में दुग्ध को हम संरक्षित रख सकते हैं, जब जी चाहे निकाल सकते हैं। उसी प्रकार ऐसा कौन सा पशु है जिसमें हम जी चाहे दूध निकाल सकते हैं? तो उस पशु का नाम है बकरी को चलता फिरता फ्रीज कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भैंस की गर्भावधि कितनी दिन की होती है? भैंस की गर्भावधि कितने दिन की होती है? तो भैंस की गर्भावधि है वो तीन सौ दस दिन की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध में कितने प्रतिशत लैक्टोज पाई जाती है? दुग्ध के अंतर्गत कितने प्रतिशत लैक्टोज पाई जाती है? लैक्टोज की मात्रा है वो चार पॉइंट पांच प्रतिशत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पशु, प्रथम पशु गणना कौन से वर्ष हुई थी? तो भारत में प्रथम पशु गणना है वो उन्नीस सौ उन्नीस और उन्नीस सौ बीस के अंदर हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके दुग्ध में वसा सर्वाधिक पाई जाती है? किसके दुग्ध के वसा सर्वाधिक पाई जाती है? तो भेड़ के दुग्ध में वसा सर्वाधिक पाई जाती है और वसा 10% तक होती है, लेकिन इसका एक अपवाद है, इसका एक अपवाद है, वो है भदावरी गाय, भदावरी भैंस, भदावरी भैंस जिसके अंदर वसा की मात्रा 13% होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च गुणवत्ता का खोआ बनाने के लिए किसका दूध उपयुक्त माना जाता है? तो उच्च गुणवत्ता का खोआ बनाने के लिए भैंस का दूध उपयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नस्ल के बैल तेज धावक होते हैं? कौन सी नस्ल के बैल होते हैं वो तेज धावक होते हैं? तो नागौरी नस्ल के बैल है वो तेज धावक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम सरकारी डेयरी कहाँ प्रारंभ हुई थी? प्रथम सरकारी डेयरी कहाँ प्रारंभ हुई? तो प्रथम सरकारी डेयरी है वो इलाहाबाद के अंदर प्रारंभ हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं की आंख की सफाई के लिए कौन सा एंटीसेप्टिक प्रयोग में लिया जाता है? पशुओं की जब आंख की सफाई की जाती है तो कौन सा एंटीसेप्टिक को प्रयोग में किया जाता है? तो बोरिक अम्ल एंटीसेप्टिक का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वाधिक पशु मेले किस जिले में लगते हैं? राजस्थान में सर्वाधिक पशु मेले नागौर जिले के अंदर सर्वाधिक पशु मेले लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय को प्रति 1000 किलोग्राम शरीर भार पर शुष्क पदार्थ देते हैं। 1000 किलोग्राम शरीर भार पर शुष्क पदार्थ कितना दिया जाता है? तो शुष्क पदार्थ है 2.5 किलोग्राम शुष्क पदार्थ प्रति 100 किलोग्राम शरीर भार पर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणांकन पत्र विधि में, गुणांकन पत्र विधि में चयन हेतु पशु की कम से कम अंक कितने होने चाहिए? 75% या 100 में से 75 अंक उसके अंदर होने चाहिए, पशु के 75 अंक होने चाहिए, तभी उसका हम चयन करते हैं, वरना उसका चयन नहीं किया जाता। तो 75 अंक वाले पशु का ही चयन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस तत्व की कमी के कारण दुग्ध को पूर्ण भोजन नहीं कहा जाता, या फिर दुग्ध में कौन से पोषक तत्वों की कमी पाई जाती है? तो दूध के अंदर लोहा पोषक तत्वों की कमी पाई जाती है और लोहा की कमी के कारण ही दुग्ध को पूर्ण भोजन के रूप में नहीं माना जाता। एक बार फिर से आपको बता देता हूं कि आप चाहे कोई भी एग्जाम देना दे के आते हो, उससे पहले एक बार वन लाइनर क्वेश्चनों को जरूर पढ़ के जाइएगा, इन क्लासों को जरूर देखिएगा, तो उससे आपको साठ सत्तर, साठ से सत्तर परसेंट तक आपके क्वेश्चन इन्हीं से कवर हो जाते हैं। ठीक है, और क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करना। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पास में लगे बेल आइकन को जरूर दबाना, ताकि ऐसे ही मज़ेदार वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवशीतन केंद्रों पर दुग्ध को कितनी डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर रखा जाता है? तो वो तापमान होता है वो होता है चार डिग्री सेंटीग्रेड तापमान के अंतर्गत दुग्ध को रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यतः किस पशु का बंध्याकरण करते हैं? मुख्यतः किस पशु का बंध्याकरण करते हैं? तो गाय के पशु का बंध्याकरण कर कर क्या बनाया जाता है? गाय के नर पशु जिसको क्या बोला जाता है? बैल बोला जाता है, का बंध्याकरण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र है वो जोहड़ बीर, जोहड़ बीर बीकानेर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खून में कितने प्रतिशत पानी होता है? तो खून के अंदर बयासी प्रतिशत क्या होता है? पानी ऊपर उपस्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध शुगर को क्या कहा जाता है जिसके कारण दुग्ध मीठा होता है, वो उसे क्या कहा जाता है? तो उसको क्या बोला जाता है? दुग्ध शुगर होता है। दुग्ध शुगर को क्या कहा जाता है? दुग्ध शुगर को लैक्टोज कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुगाली करने वाले पशुओं का पेट कितने भागों में बंटा होता है? जुगाली करने वाले पशुओं का पेट कितने भागों में बंटा होता है? तो जुगाली करने वाले पशुओं का पेट है वो चार भागों में बंटा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार में गाय की कौन सी नस्ल का दुग्ध काल सबसे लंबा होता है? तो कौन सी नस्ल है? जर्सी गाय का दुग्ध काल सबसे लंबा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंध्याकरण के लिए कौन सा औजार काम में लिया जाता है? बंध्याकरण के लिए कौन सा औजार काम में लिया जाता है? तो बंध्याकरण के लिए बर्डिजो कास्टिड, बर्डिजो कास्टिड औजार को काम में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध मापी में निशान लगे होते हैं। दुग्ध मापी में कहां से कहां तक के निशान लगे होते हैं? तो दुग्ध मापी में जीरो से चालीस तक के निशान लगे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्ड फ्लू बीमारी किससे संबंधित है? बर्ड फ्लू एक बीमारी है, वो किससे संबंधित है? तो बर्ड फ्लू बीमारी है वो मुर्गियों से संबंधित होती है। तो क्लास को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करना मत भूलना। अगर आप चैनल को, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को भी जरूर दबा लेना, ताकि आने वाली जो भी न्यू अपडेट है, जो भी न्यू वीडियो, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। अगर आप फिर से बता दूं, कोई, कोई भी अगर आप एग्जाम दे के आते हो एग्रीकल्चर से रिलेटेड, तो ये क्वेश्चन आप जरूर पढ़, पढ़ कर जाना, जिसमें आपका साठ से सत्तर परसेंट तक क्वेश्चन आपके यहीं से कवर हो जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ नए जोश के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।